Hello friends, welcome to my channel Nutan Jha's vlogs and kitchen. Friends, कैसे उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग देखकर समझ रहे होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। मैं बना रही हूँ इस सीज़न की सबसे बेस्ट सब्ज़ी, देश वो भी देसी स्टाइल में। तो वो है aaloo kathal ki sabzi, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। उसके लिए चार आलू धोकर ले लिया है मीडियम साइज़ का, प्रेशर कुकर में डाल दी हूँ। और ये एक किलो का कटहल है, पर मैं इसका आधा यूज़ करूँगी, आधा रख दूँगी। तो मैं इसको काट लेती हूँ, इसको बॉईल करने के लिए रखूँगी। तो देखिए मैं कैसे बॉईल करती हूँ। बहुत सारे लोग इसको छील कर बॉईल करते हैं, मैं अलग तरीके से बॉईल करती हूँ। और बहुत आसान है, ना ही आपके हाथ में इसका जो क्या बोलते हैं चिपचिपा जो उसका दूध होता है वो लगेगा, बाद में चिपचिप हो जाता है हाथ में। देखिए एकदम फ्रेश है। यही है देसी स्टाइल जो मतलब बिहार झारखंड में भी एकदम फ्रेश आ रहा है। मेट्रो में आपको कहीं भी फ्रेश नहीं मिलेगा, हर सब्जी हर सीजन में मिल जाएगा, पर एकदम फ्रेश नहीं मिलेगा। ये गाछ का तुरंत का तोड़ा हुआ पेड़ का कटहल। तो इसको मैं उबालने के लिए आधा रख देती हूँ। देखिए छोटे छोटे टुकड़े कर ली हूँ। तो इसको मैं बॉईल कर लेती हूँ। बिल्कुल भी हाथ में ऐसे काटने के टाइम में थोड़ा सा तेल लगा लें, और जिससे काटते हैं उस पर भी चाकू से काटते हैं, चाकू पे लगा लें। तो मैं इसमें डाल दी हूँ, इसमें थोड़ा सा तेल डाल दी हूँ। इससे ये होगा कि मतलब जो कुकर में इस बॉयल होगा तो उस पानी में जो उसका जो दूध होता है वो बहुत चिपचिपा हो जाता है, वो चिपक जाता है, वो नहीं चिपकेगा। वो सारा जब आप उसके पानी को फेंकेंगे तो वो निकल जाएगा। तो देखिए इसके लिए मैं चार प्याज ली हूँ मीडियम साइज़ का। इसमें प्याज बहुत ज़रूरी होता है, और लहसुन, तो लहसुन एक गांठ ली है पूरा, तो इसको मैं छील कर निकाल लेती हूँ। और प्याज को मैं तीन को काटूंगी लंबे लंबे स्लाइस में, पतले पतले, और एक को रफली काट लेती हूँ, इसको पीसना है। तो मैं बेसिक मसाले से ही इसको बना रही हूँ, कोई एक्स्ट्रा यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो देखिए ये लहसुन है छील लिया है, धनिया है एक छोटे चम्मच, जीरा आधा छोटे चम्मच है, ये आठ दस काली मिर्ची है, और अदरक है दो टुकड़ा, ये भी बहुत ज़रूरी है, दो तेज़पत्ता ये मैं ज़रूर डालती हूँ। गरम मसाले मैं यही डाल रही हूँ। एक दालचीनी का टुकड़ा, पाँच छः लौंग, दो बड़ी छोटी इलायची, तीन हरी मिर्ची है, चार हरी मिर्ची है और दो लाल मिर्ची है। आप चाहें तो इसमें सिर्फ लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं अगर खाते हैं तो। तो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ लाल मिर्ची, पर थोड़ा मैं डाली हूँ टेस्ट के लिए, क्योंकि हरी मिर्ची कम तीखी है। और ये कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ, आधा चम्मच इसको डाल देते हैं मसाले में ही, साथ साथ पिस जाएगा, मिक्स हो जाएगा अच्छे से।
तो सबका पेस्ट बना लेते हैं एक साथ डालकर। मैं बाद में कोई गरम मसाला यूज़ नहीं करूँगी, यही गरम मसाला है जो है। तेज़पत्ता को भी तोड़ देते हैं। और आप चाहें तो पूरे प्याज को पीस कर डाल सकते हैं, पर मैं पूरा नहीं पीसती हूँ। देखिए तीन काट ली हूँ पतले पतले टुकड़ों में। ये देखिए हमारा पेस्ट रेडी है मसाले का। इसको निकाल दिए प्लेट में और इसे जार को धोकर मैं ले ली हूँ। तो चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो ये देखिए चार सीटी लग गई थी, तो मैं इसको उतार कर रख दी थी ठंडा होने के लिए। थोड़ा सा ठंडा हुआ, मैं दिखा रही हूँ कि कैसे ये कितना आराम से निकलता है, एकदम उबल गया है अच्छे से। तो मैं ठंडा होने दी उसको। उसके बाद ये आलूओं को और कटहल को छील लेती हूँ। देखिए कटहल कैसे छीली हूँ मैं, एकदम बिल्कुल ठंडा हो गया, तो एकदम आराम से, जैसे धान होता है ना, धान को देखा होगा, बिल्कुल वैसा ही लगता है और एकदम आराम से निकल जाता है ये। तो इसी तरह से मैं सारे को निकालूँ। कितना आसान है ना, वो छीलने में बहुत दिक्कत होती है मुझे, जब वो कच्चा को छीलते हैं, उसको काटना छीलना, पूरा चिपचिपा हो जाता है हाथ। तो ये बहुत आसान है, कोई हाथ में चिपचिपाहट नहीं लगेगी। देखिए छिलकर और ना ही वेस्ट होता है। तो ये देखिए कितना कचरा निकल गया। अब मैं इसमें डाल देती हूँ तेल। तो आप लोगों को पता होगा कटहल के सब्जी में थोड़ा तेल ज़्यादा लगता है, तो मैं इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डाली हूँ। और चूँकि थोड़ा पेट के लिए भी हैवी हो जाता है बाद में, ये खाने में तो बहुत अच्छी लगती है, मेरी फेवरेट सब्जी है ये। ये डाल दी हुई हींग, ये एक छोटे चम्मच जीरा तड़के में। देखिए सब्जी को मैं काट ली हूँ ऐसे ऐसे टुकड़े में, आप भी काट लें अपने मनपसंद के हिसाब से। और ये प्याज डाल दी हूँ। प्याज को ट्रांसपेरेंट से थोड़ा सा ज़्यादा पकाना है, मतलब एकदम डार्क नहीं करना है, क्योंकि ये मसाले के साथ फिर भुनेंगे, तो उतना भर मतलब इसको भून लेना है।
तो मसाला ये प्याज हमारा भुन गया है, मैं डाल देती हूँ हल्दी। हल्दी अगर इस टाइम पे आप डाल देते हैं प्याज भुनने के टाइम या कोई भी चीज़ आप भून रहे हैं, फ्राई कर रहे हैं, तो पहले आप हल्दी डाल दें तो सब्जियों का कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो हल्दी डाल दी, उसके बाद हल्दी थोड़ा सा भून लिए एक आध सेकेंड के लिए, उसके बाद ये मसाले डाल दी हूँ। और आप अगर इस सब्ज़ी में टमाटर पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, पर मैं जो गरम मसाले वाली सब्ज़ी होती है ज़्यादा करके, जैसे कटहल वाली, तो उसमें मैं गर ये टमाटर नहीं डालती हूँ। साथ ही नमक डाल दी हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। सब्ज़ी में आपको कितना ग्रेवी रखना है उसी अंदाज से डालिएगा, कम ज़्यादा। बहुत सारे सारे लोग रोटी में खाते हैं तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी रखना ज़रूरी नहीं होता है। चावल में खाते हैं तो थोड़ी ग्रेवी रहती है, तो मुझे चावल के साथ खाना है तो मैं मिला जुला रखूँगी, मतलब थोड़ा ग्रेवी ही रखूँगी, उसी हिसाब से नमक डाल दी हूँ। तो मसाला को हाफ फ्राई करते हैं, बाकी मसाले सब्जी के साथ भुन जाएँगे। तो मैं आधा मसाला भूनती हूँ इसको, क्योंकि सब्जी ऑलरेडी बॉइल्ड है तो बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है उसको, बस मसाले मिल जाने तक भूनूँगी उसको, इसलिए आधा मसाला कुक हो गया हमारा। तो अब मैं इसमें सब्जी को डाल देंगी दूँगी, कटहल और आलू जो काट कर रखे हैं। देखिए अभी पूरी तरह से नहीं भुने हैं, लेकिन भून चुके हैं आधा, तो मैं डाल दी हूँ इसी टाइम पे। और अब सब्जियों को भून लेते हैं दो तीन मिनट तक ढक ढक कर। तो मैं आपको बीच बीच में दिखाऊंगी, बहुत डिटेल में दिखाऊंगी तो बहुत लंबी हो जाएगी, क्योंकि भुनना तो होता है सब्जियों को, अगर भुनेंगे नहीं तो मसाले और नमक इसमें मिलेंगे कैसे सब्जियों में, तो भूनना होता है अच्छे से। तो मैं इसको आपको कट कर करके दिखा रही हूँ। तो देखिए हमारे मसाले लगभग भून ही चुके हैं और नीचे से देखिए तली में चिपक रहे हैं, थोड़ा सा और भून जाए तो देखिए फिर से मैं स्किप करके दिखाई।
कितना अच्छा कलर आ गया इसमें, ये आ, क्या बोलते हैं, कश्मीरी लाल मिर्च की वजह से। और अगर आप ये कश्मीरी मिर्च लाल नहीं डालना चाहते हैं तो आप सिर्फ लाल मिर्ची में बनाएं। लाल मिर्ची भी कटहल की सब्ज़ी में बहुत अच्छी लगती है अगर खाते हैं तो। ऐसे वो नुकसानदेह ही है हेल्थ के लिए, पेट के लिए। तो बस तेल सॉरी पानी डाल दिए इसमें एक डेढ़ गिलास के करीब। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी हो चुकी है। दो तीन मिनट लगे पकने में, तो मैं उतना ही पानी डाली थी तो थोड़ा पानी जल गया और सब्ज़ी भी हमारी पक कर रेडी हो गई। और इसमें चावल ये भी है, पानी ग्रेवी है अभी, तो बस मुझे इतना ही ग्रेवी रखना है, अब ज़्यादा नहीं सुखाऊंगी क्योंकि ज़्यादा सुखा दूंगी तो फिर चावल के साथ खाना है इसको, बाद में ये आलू जो है और भी गाढ़ा हो जाएगा, पानी सोख कर लेगा वो। तो ये देखिए मैं आप सबके लिए निकाली हूँ, कितनी टेम्पटिंग लग रही है ना देखकर, आ रहा है ना आप सबके मुंह में पानी। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारी वीडियो कैसी लगी आप सभी को बताइएगा कमेंट करके। इसके साथ ही वीडियो का the end करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा।